आईए आपको फ्लैमिंगोस की खासियत बताएं इस्ट अफरीका में खरीब 20 लाख लेसर फ्लैमिंगोस रहते हैं जो यहां रिप्रोडक्शन के लिए आते हैं यह अपना घुंसला वही बना पाते हैं जब जील का पानी इतना कम हो जाए कि बीच में से इस जील का तल दिखने लगे लेकिन ये बात आज भी एक रहस्य है कि इन्हें सही हालातों का पता कैसे चलता है इन्होंने यहां तक पहुँचने के लिए हजारों किलोमीटर्स की उडान भरी है फ्लैमिंगोस जील के एकदम बीच में जाते हैं जहां बहुत ज्यादा पानी सुख जाने की वजह से नमक के आइलेंड्स बन जाते हैं और इसी जगह ये अपना घोंसला बनाते हैं किनारों से करीब 5 किलोमीटर्स दूर जिससे जमीनी शिकारियों से बचा जा सके क्योंकि शिकारी इसके आसपास मौजूद कास्टिक सोडा को पार नहीं कर सकते और ये अपना अंडा नमक के सूखे हुए खिले के उपर बनाते हैं जिससे कभी सतह पर पानी बढ़ जाए तो भी इनके अंडे सुरक्षित रहें